तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अपन को डिफरेंस बताना है compound interest का। ईयरली कंपाउंड होना चाहिए और half yearly कंपाउंड होना चाहिए एक वर्ष के अंदर का। ठीक है, आठ हज़ार रुपये का प्रिंसिपल है, दस परसेंट रेट ऑफ interest है, दस परसेंट रेट ऑफ interest है, आठ हज़ार रुपये का प्रिंसिपल है। देखो अगर एक साल का compound interest निकालना हो, ईयरली कंपाउंडेड हो रहा हो, तो compound interest और सिंपल interest एक ही बात है, तो आप सिंपल interest निकाल सकते हैं। आठ हज़ार का दस परसेंट कितना होगा, आप बोलो सर आठ हज़ार का दस परसेंट आठ सौ रुपये interest मिलेगा। ठीक है, ये एक साल का हो गया। अब मान लो कि कंपाउंडेड half yearly हो रहा है तो साल में दो बार उसको ब्याज देना पड़ेगा। पहली बार में कितना मिलेगा, तो देखो रेट ऑफ interest कितना है, दस परसेंट साल भर का, तो छः महीने का कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट। इसमें कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। आठ हज़ार का पाँच परसेंट कितना होगा, तो आप बोलो सर चार सौ रुपये। तो पहले छः महीने बाद उसको मिलेगा कितना, चार सौ रुपये ब्याज। अगले छः महीने बाद उसको चार सौ रुपये ब्याज मिलेगा, प्लस इस चार सौ रुपये पे और ब्याज मिलेगा। ये चार सौ रुपये किस पे मिला, आठ हज़ार रुपये पे ब्याज। ठीक है, इस चार सौ रुपये पे और पाँच परसेंट मिलेगा, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच चौक को बीस, ठीक है, बीस रुपये का ब्याज और मिलेगा। अगर अपन डिफरेंस की बात करें तो देखो ये आठ सौ रुपये तो मिल ही रहा है, प्लस एक्स्ट्रा बीस रुपये मिल रहा है। ये एक्स्ट्रा बीस रुपये ही क्या हो जाएगा, डिफरेंस हो जाएगा, जो कि ए ऑप्शन में दिया है।